हे दोस्तों, आप सबका स्वागत है pro editing looks में। मैं हूं अंजन। दोस्तों आज बहुत ही एक इंटरेस्टिंग video है दोस्तों। आप सब तो जानते ही है कि मैं एक फ़ोटोग्राफ़र हूँ। तो मैं जब काम नहीं होता तो मैं साइड पे चला जाता हूँ, कोई भी गांव पे या फिर आउटसाइड कोई भी फॉरेस्ट पे यहाँ पे। तो मैं वहाँ से मेरा जो कैमरा है, मैं कैमरा से पिक्चर लेता हूँ, वीडियोस लेता हूँ, अच्छा खासा फोकस्ड, जो नॉइसी नहीं है ऐसा video. तो मैं इसको क्या करता हूँ दोस्तों, इसको मैं shutterstock में भेज देता हूँ। आप भी ऐसा कर सकते हैं दोस्तों कि आपके पास अच्छा कोई मोबाइल है या फिर आ, अच्छा कोई डीएसएलआर या फिर मिररलेस कैमरा है, तो उससे दोस्तों आप कोई भी अच्छा पिक्चर जो आपका चाहे, जैसे बर्ड्स, कोई फ्रूट्स, कोई you know objects, कोई भी पिक्चर हो दोस्तों जो आप चाहे, लेकिन पिक्चर हमेशा शार्प होना चाहिए, फोकस होना चाहिए, तो ही shutterstock उसे अप्रूव करता है, नहीं तो अप्रूव नहीं करता। तो इसके लिए दोस्तों मैं अभी आपको सिखा दूंगा कैसे आपको अपलोड करना है ये सब प्रोसेसिंग वगैरह। लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप सब भी ये जो shutterstock वेबसाइट है इस पर भी अपना पिक्चर बेचे, जैसे दोस्तों मैं बेचता हूँ। एंड uh, मैं आपको दिखा दूंगा, मेरा डाउनलोड ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, दो डाउनलोड ऑलरेडी हो चुके हैं। तो इसके लिए shutterstock मुझे कितना पैसा देता है, आपको कितना पैसा मिलेगा, ये सब डिटेल में मैं बता दूंगा। तो पहले दोस्तों बात करते हैं कि पैसा कितना देता है। यही असली वजह है, पैसा उतना ज़्यादा नहीं देता shutterstock, आपको टेन बक्स ट्वेंटी बक्स ऐसा ही मिलेगा, ज़्यादा नहीं। आपका जो लाइब्रेरी है दोस्तों, चाहे वो इमेज का हो चाहे वो video का हो, वो बहुत बड़ा होना चाहिए दोस्तों, तभी जाके। एंड एक्सपीरियंस भी बहुत बड़ा होना चाहिए। जैसे कोई पाँच साल, सात, दस साल shutterstock पे अपना जो इमेज है या फिर पोर्टफोलियो जिसे बोलते हैं, उसका पिक्चर या फिर वीडियोस बहुत ही अच्छा सेल होता है दोस्तों। या फिर ऑनलाइन दूसरा बहुत सारा वेबसाइट है जैसे गेटी इमेज, आ, मैंने गेटी इमेज पे कभी गया नहीं, तो मैंने shutterstock में स्टार्ट किया था 2019 पे, एंड 2022 पे मेरा जाके अभी जो डाउनलोड है वो स्टार्ट हो, हो चुका है दोस्तों। तो मैं अगर ऐसा कर सकता हूँ तो आप भी कर सकते हैं। घर बैठे अपना जो मोबाइल है या फिर कैमरा है इससे पिक्चर लीजिए एंड shutterstock में उसे बेच दीजिए दोस्तों। तो है ना कमाल। तो मैं प्रोसेसिंग आपको अभी दिखा देता हूँ दोस्तों, तो चलिए video पे चलते हैं।
तो दोस्तों ये रहा, ये है सुपारी जो फ्रूट होता है दोस्तों, पूजा के लिए यूज़ होता है। ये सुपारी जो अभी एकदम कच्चा है उसका एक मैंने पिक्चर लिया था पेड़ पे। एंड ये एक बर्ड है दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पे।
ये एक बर्ड है एंड ये सुपारी फ्रूट है। ओके, इस दोनों को ही पहले मैं अभी आ, मैं देखूंगा। पहले देख, दोस्तों देखना पड़ेगा कि आपका फ्रेम साइज़ कैसा है, मतलब पहले क्या आपको क्रॉप करना पड़ेगा कि नहीं, वो आप पहले देख लीजिए। तो मुझे लगता है कि थोड़ा सा यहाँ पे मैं क्रॉप कर दूंगा यहाँ पे, तो मैंने क्रॉप कर दिया, बस परफेक्ट है मेरा फ्रेम। ओके, उसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पे एक कॉपी बना लूँगा एंड सीधा कैमरा रॉ फिल्टर पे चलते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख रहे होंगे रेड कलर यहाँ पे शो कर रहा है, मतलब बहुत ही ज़्यादा हाईलाइट है। आपको अगर ये शो नहीं कर रहा तो ये जो हाईलाइट एंड शेडो वाला ऑप्शन है इसको हमेशा ऑन करके रखिए, तो आपको हाईलाइट एंड शेडो प्रॉपर आपको दिखेगा। जहाँ पे ज़्यादा हाईलाइट होगा यहाँ पे रेड शो करेगा, जहाँ पे आपका शेडो होगा वहाँ पे भी शो करेगा। तो आपको मालूम हो जाएगा कहाँ पे ज़्यादा हाईलाइट है या फिर शेडो, तो आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे पहले दोस्तों कॉन्ट्रास्ट करते हैं। मैं सिंपली कुछ नहीं करना, पिक्चर को सेम रखना है, कुछ नहीं छेड़ना है। जैसे मान लीजिए कोई करता है ना, यहाँ पे एडजस्टमेंट लेयर पे चला गया, कोई दोस्तों ऐसा है ना कि कुछ भी कर सकता है, मतलब यहाँ पे चला गया तो थोड़ा यहाँ पे कलर ले लिया एंड अपने हिसाब से चेंज कर लिया। ये बिल्कुल नहीं करना है दोस्तों, क्योंकि जो नेचुरल पिक्चर है वही रहना चाहिए, तो ठीक है ना। तो इसीलिए चलते हैं कैमरा और फिल्टर पे एंड सिंपली मैं यहाँ पे पहले करूँगा कॉन्ट्रास्ट। मुझे एक कॉन्ट्रास्ट लुक चाहिए, पहले कॉन्ट्रास्ट मैंने कर दिया है। हाईलाइट यहाँ पे बहुत ज़्यादा है तो हाईलाइट को मैं कम कर दूंगा। देखिए दोस्तों रेड कलर एकदम चला गया, तो मतलब हाईलाइट मेरा इस जगह पे एकदम परफेक्ट है। थोड़ा सा मैं शेडो को नीचे लेके चलूँगा एंड वाइट को भी थोड़ा सा नीचे लेके चलूँगा ऐसे, एंड क्लियरिटी दूंगा ताकि एक शार्प इमेज हमारा क्रिएट हो जाए। यहाँ पे मैं कलर को वाइब्रेंस को थोड़ा सा ऐड कर दूंगा, मैं सैचुरेशन बिल्कुल नहीं दूंगा, नहीं तो वो कलर बूस्ट हो जाएगा। अगर मैं चाहूँगा कि सैचुरेशन को थोड़ा यहाँ पे कम कर देना, ठीक है ना, minus seven perfect, before and after, okay perfect है। अभी कलर मिक्सर पे चलते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा मैं येलो को कम कर दूंगा एंड ग्रीन को थोड़ा सा मैं यहाँ पे ज़्यादा दे दूंगा। ओके, मुझे और कुछ नहीं चाहिए यहाँ पे, जस्ट ओके कर दूंगा ऐसे, ठीक है ना। एंड यहाँ से इसको सीधा एक्सपोर्ट, मैं हमेशा एक्सपोर्ट करता हूँ, सेव नहीं करता। यहाँ पे जेपैक है, जेपैक ही रहेगा, कुछ नहीं यहाँ से छेड़ना, जस्ट सिंपली एक्सपोर्ट कर देना है। कहाँ पे मैं सेव करूँगा, जी ड्राइव पे, यहाँ पे, एंड सेव, ओके। तो दोस्तों गूगल पे ऐसे लिखते हैं shutterstock, तो पहले ये जो पेज आ गया दोस्तों www.shutterstock.com, आप यहाँ पे चल के आपको कुछ नहीं मिलेगा। यहाँ पे बिल्कुल भी लॉगिन या फिर साइन अप मत कीजिएगा। मैं आपको बता देता हूँ क्या करना है।
ये जो shutterstock डॉट कॉम आएगा उसके नीचे ही आएगा और एक पेज shutterstock का, ये होता है सबमिट डॉट shutterstock डॉट कॉम, इस पे ही जाना है। ये कंट्रीब्यूटर साइट है, मतलब आप कुछ क्लिप या फिर इमेज सेल करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे आना पड़ेगा दोस्तों, submit dot shutterstock dot com. Okay, तो यहाँ पे ही आपको साइन अप करना पड़ेगा। मैंने तो पहले से ही मेरा अकाउंट बना के ही रखा है, तो मैं जस्ट करूँगा लॉगिन। तो दोस्तों ये मेरा अकाउंट है, आप देख सकते हैं यहाँ पे U S D zero point twenty bucks, मतलब इतना मेरा मैंने सेल किया है। ये दो पिक्चर मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। ये वाला पिक्चर देखिए दोस्तों, मेरा सेल हुआ है, एंड सेकेंड पिक्चर देखिए, ये वाला पिक्चर, ठीक है ना, ये शादी का एक पिक्चर था। एंड ये मैंने एक विलेज में गया था घूमने, वहाँ पे ही लिया था, एक ग्रास वाला एरिया था, बहुत ही खूबसूरत था। तो ये भी एक सेल हुआ है। कहाँ पे सेल हुआ है दोस्तों ये मैं आपको बता देता हूँ। एक इंडिया में सेल हुआ है हमारे कंट्री में, एक और एक फिलीपींस में सेल हुआ है दोस्तों, ठीक है ना। तो दोस्तों आपने तो देखा मेरा पिक्चर सेल हुआ, तो आप भी कर सकते हैं। आप देखिए यहाँ पे लेफ्ट साइड पे आपको यहाँ पे कुछ मिलेगा, अर्निंग का ऑप्शन है, पोर्टफोलियो है, इनसाइड है, अपलोड है। तो अर्निंग ये तो बात की बात है, पहले आपको पिक्चर यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा, सेल होगा फिर तो अर्निंग होगा ना। तो पहले दोस्तों यहाँ पे लेफ्ट साइड पे आप देखिए इमेज है एक एंड एक video है, मतलब आप इमेज भी सेल कर सकते हैं, video भी सेल कर सकते हैं। एंड video मतलब should to be M P four, ठीक है ना। तो मैं आपको अभी दिखा देता हूँ यहाँ पे क्या करना है। आप देखिए दोस्तों यहाँ पे मेरा जो पोर्टफोलियो है, इमेज पोर्टफोलियो यहाँ पे दोस्तों चलता है। पहले ये देखिए दोस्तों, ये अंजन सरकार फोटोग्राफी, आप मेरे यूट्यूब में जो लिंक दिया है मैंने वहाँ से आप देख सकते हैं। यही मेरा पेज ओपन होगा, ये मेरा पोर्टफोलियो है। इतना सारा ढेर सारा पिक्चर मैंने यहाँ पे दे के रखा है जो सेल होता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए पेंडिंग अप्रूवल, मतलब मैंने यहाँ पे कल ही कुछ यहाँ पे पिक्चर फिर से मैंने अपलोड किया है, ठीक है ना। अभी ये पेंडिंग पे है, मतलब अभी उन्होंने रिव्यू भी नहीं किया, इसे रिव्यू करेगा फिर अप्रूव करेगा, ठीक है ना। तो ये पेंडिंग पे चलता है। तो मैं आपको अभी दिखा देता हूँ वो कैसा मेथड है, कैसे क्या करना पड़ता है। पहले दोस्तों सिंपली आ जाना है अपलोड कंटेंट पे। दोस्तों यहाँ पे लिखा है drag and drop your files here और सिलेक्ट मल्टीपल फाइल्स। इसके नीचे लिखा है image must be dot E P S और dot J P G format, okay, and video must be dot M O V और dot M P four format, okay. ये तो समझ में आ गया। तो अभी क्या करना है, सिलेक्ट मल्टीपल फाइल्स, यहाँ पे क्लिक करता है।
एंड सीधा दोस्तों जहाँ पे हमारा दो पिक्चर सेव करके रखा था मैंने अभी आपको दिखा दिया, कैमरा रॉ फिल्टर पे चलकर मैंने एडिट किया था, तो इसे जस्ट ओपन कर लेते हैं यहाँ पे। एंड ये देखिए दोस्तों दो पिक्चर अपलोड हो रहा है, अपलोड होने दीजिए, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों अपलोड हो गया दो पिक्चर। अभी यहाँ पे बोल रहा है कि नेक्स्ट करने के लिए, तो नेक्स्ट पे चलता है। एंड फिर दोस्तों आपके सामने ऐसा पेज ओपन होगा। पहले एक पिक्चर को ऐसे सिलेक्ट करना होता है, सिलेक्ट किया मैंने पिक्चर को। एंड यहाँ पे दोस्तों कीवर्ड सजेशन ये ऑटोमेटिक आ जाता है। आप यहाँ इस प्लस साइन पे क्लिक कीजिएगा तो ऑटोमेटिक सारा कीवर्ड जो टैग है यहाँ पे ऐड हो जाएगा, या फिर आप यहाँ से भी टैग ऐड कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए बर्ड्स, यहाँ पे बर्ड्स पहले से ही है शायद, मैं पहले देख लेता हूँ यहाँ पे। यहाँ पे देखिए दोस्तों बर्ड्स है। एंड दूसरा कुछ देखता हूँ दोस्तों, ट्री, ट्री भी है, मतलब सब कुछ यहाँ पे है, मतलब आपको कुछ देने की ज़रूरत ही नहीं। आउटडोर, नेचुरल, मतलब बैकग्राउंड, ग्रीन, सब कुछ यहाँ पे दे के रखा है, ग्रैश। सिर्फ आपको यहाँ पे टाइटल ऐड करना है। तो टाइटल क्या है दोस्तों, टाइटल आपको जो आपका मर्जी आप दे नहीं सकते। टाइटल देने का भी एक स्टाइल है shutterstock का, वो कैसा दोस्तों अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे देखिए दोस्तों यहाँ पे पिक्चर जो है, पिक्चर पे जो है आपको वही लिखना पड़ेगा। यहाँ पे जैसे पिक्चर पे है एक बर्ड है जो ट्री के ऊपर बैठा है, तो यही मुझे लिखना है। जैसे मान लीजिए यहाँ पे जो आप ये जो टाइटल है, इस टाइटल में आपका सेवन वर्ड मिनिमम होना चाहिए। तो यहाँ पे देख लेते हैं कि सेवन वर्ड हमारा हुआ कि नहीं, एक दो तीन चार पाँच छः, यहाँ पे छः और भी देना पड़ेगा दोस्तों। यहाँ पे और लिख देते हैं आउटडोर, जस्ट ऐसे आपको लिखना पड़ेगा। एंड कैटेगरी वन पे चलते हैं एंड यहाँ से नेचर को मैं सिलेक्ट करूँगा एंड कैटेगरी टू पे चलते हैं एंड यहाँ से भी मैं नेचर को सिलेक्ट करूँगा। लोकेशन जो है वो यहाँ पे आप अपना दे सकते हैं, मैंने मेरा दे दिया। अब जस्ट सिंपली यहाँ पे सबमिट कर देना है, ठीक है ना। तो एक सबमिट हो गया, फिर से और एक है दोस्तों, इसको भी सिलेक्ट करते हैं एंड यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिक आ गया जो कीवर्ड्स है, इसको भी प्लस साइन दबा के इसको ऐड कर देना है पहले एंड इसे अभी डिस्क्रिप्शन देना है। जैसे मान लीजिए तो यहाँ पे मैंने लिखा दोस्तों a bunch of green fruits, मतलब यहाँ पे ढेर सारा फ्रूट्स यहाँ पे है, ऑन ट्रीज मतलब पेड़ पे, इन द मॉर्निंग मतलब सुबह का, इंडियन फॉरेस्ट, इंडियन फॉरेस्ट में सुबह ये ऐसा लिखना पड़ता है, मतलब कुछ भी आप लिखेंगे वो नहीं लेगा दोस्तों। तो यहाँ पे कैटेगरी वन देता है नेचर एंड कैटेगरी टू पे भी मैं नेचर दूंगा एंड लोकेशन यहाँ से मैं सेट कर देता हूँ एंड जस्ट सबमिट।
तो देखिए दोस्तों, दो पिक्चर मेरा जो है वो सबमिट पे चला गया। सबमिट के राइट साइड पे देखिए दोस्तों पेंडिंग, ये पेंडिंग नाइन पिक्चर यहाँ पे दिखा रहा है। मतलब मैंने कल सेवन पिक्चर दिया था, ये सेवन पिक्चर, एंड आज फिर से दो दिया, तो टोटल नाइन पेंडिंग यहाँ पे हो गया, क्योंकि उन्होंने अब shutterstock ने अभी तक रिव्यू नहीं किया। रिव्यू करने के बाद वो अप्रूव करेगा, फिर अप्रूव हो जाने के बाद दोस्तों मेरा जो पोर्टफोलियो है वो कैटलॉग मैनेजर, ये दोस्तों जो कैटलॉग मैनेजर है shutterstock जब अप्रूव करेगा मेरा पिक्चर तब यहाँ पे वो ऐड हो जाएगा। तो आप अपने हिसाब से यहाँ से सेट बना सकते हैं, जैसे video का सेट मैंने बनाया नेचुरल video फुल एच डी, तो मेरा इमेज में मैंने इतना सेट बनाया, आप प्लस साइन दबा के और सेट बना सकते हैं। जैसे मान लीजिए ये जो मैंने बर्ड या फिर फ्लावर ये जो ऐड किया, सिर्फ यहाँ पे देखिए फ्लावर ही है, ठीक है ना। ऑल पिक्चर पे चलिए तो ऑल पिक्चर यहाँ पे शो करेगा। मैं अगर फ्लावर पे जो मैंने सेट करके रखा है वहाँ पे मैं जो पिक्चर यहाँ पे है दोस्तों, जस्ट आपको क्या करना है, फ्लावर पे फ्लावर वाला पिक्चर ही लेके चलना है। तो जस्ट ड्रैग एंड ड्रॉप कर दीजिए जो आपका कैटलॉग है, जो आपने बनाया। फ्लावर बनाया तो फ्लावर पे फ्लावर ड्रैग कीजिए, सनसेट बनाया तो सनसेट पे सनसेट ड्रैग कर दीजिए। तो क्या होगा, पर्टिकुलर सेट पे वही पिक्चर आपको शो करेगा जो आपने ड्रैग एंड ड्रॉप किया है, ठीक है ना। तो ये हो गया पिक्चर का। video का भी वही सेम है, जो देखिए नेचुरल video फुल एच डी, ये चारों video मैंने डाला है। तो दोस्तों अभी video इमेज तो मैंने आपको दिखा दिया, अभी चलते हैं video पे। video पे देखिए दोस्तों मैंने कुछ यहाँ पे 41 video मैंने कल ही अपलोड किया था अप्रूव करने के लिए। यहाँ पे व्यू भी हो गया, shutterstock वालों ने व्यू भी कर दिया। तो अभी यहाँ पे क्लिक करते हैं, देखते हैं कौन सा मेरा video है जो उन्होंने अप्रूव किया है। तो ये देखिए दोस्तों मेरा ये जो क्रॉस सिंबल है मतलब इसको अप्रूव नहीं हुआ। रिजेक्शन रीज़न यहाँ पे आपको सब दिखा देगा कि आपका रिजेक्शन किस लिए हुआ। जैसे मान लीजिए कैमरा स्टेबिलाईजेशन, मतलब बहुत ही शेकी इमेज था इसलिए इसको रिजेक्ट किया। नॉइस था, मतलब और भी रोलिंग शटर पे था, इसके लिए ये जो एम पी फोर था ये मैंने फोर के में लिया था, इसलिए ये रोलिंग शटर वाला नॉइज़ इफेक्ट होता है, तो इसके लिए इसको रिजेक्ट किया। ये जो अप्रूव लिखा है मतलब ये दो ही सिर्फ अप्रूव हुआ है, 41 वीडियोस में सिर्फ दो को ही अप्रूव मिला है दोस्तों।
तो दोस्तों देखिए जो कैटलॉग मैनेजर पे मैं आ गया एंड ये जो दो फ्लावर वाला पिक्चर है, ये जो सेट मतलब अप्रूव किया था यहाँ पे दोस्तों शो कर रहा है, ठीक है ना। पहले ये चारों video क्लिप था, अभी ये दो और ऐड हुआ है, ठीक है ना। तो अभी मैं क्या करूँगा, नेचुरल video फुल एचडी, इस पे मैं ये जो दो फ्लावर है इसको जस्ट ड्रैग एंड ड्रॉप कर दूंगा एंड फाइव था, अभी देखिए सिक्स हो गया, ठीक है ना। अभी यहाँ पे क्लिक करूँगा तो देखिए ये जो मेरा छः फुल फुल एच डी video है यहाँ पे शो कर रहा है। दोस्तों ये जो इमेज पोर्टफोलियो है यहाँ पे मैं आ गया। अभी चलता है videos पे। तो videos पे देखिए दोस्तों ये जो दो नया video है जो अप्रूव हुआ है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। देखिए दोस्तों कैसा लगता है, ये देखिए बहुत ही ब्यूटीफुल लवली ये पिक्चर मैंने लिया था, इसके लिए ये अप्रूव हुआ था। फिर से दूसरा पिक्चर दिखाता है मैं आपको। ये देखिए दोस्तों ब्यूटीफुल फ्लावर, इसके लिए ही ये अप्रूव हुआ था दोस्तों। तो आपको अगर ख़रीदना है आप चल सकते हैं मेरे पोर्टफोलियो पे, जो आपको कुछ ऐसा दिखेगा। कोई भी पिक्चर आपको डाउनलोड करना है जस्ट सिंपली जाइए वहाँ से एंड डाउनलोड कीजिए एंड थोड़ा सा मुझे सपोर्ट भी कीजिएगा इस तरह से।
है दोस्तों ये video आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए दोस्तों नेक्स्ट video के लिए। एंड नेक्स्ट video में जाने से पहले दोस्तों उसका trailer. Thank you so much. Wedding का जो एडिटिंग होता है जो हम प्रीमियर में करते हैं, क्या वो हम रिजॉल्व में कर सकते हैं या फिर कर सकते हैं तो कैसे दोस्तों?